हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो ये वाली वीडियो काफ़ी टाइम से सेव थी मेरी गैलरी में। गाजर के हलवे ने बोला, मैडम हमें भी डाल लो यूट्यूब पर, हम भी थोड़े फेमस हो जाएंगे, वैसे भी आपने हमें थोड़े डिफरेंट टाइप से बनाया है। <laughs> तो ये gajar ka halwa ग्रेटेड गाजरों का नहीं है, ग्राइंडेड गाजरों का है। जूस निकलने के बाद जो गाजर बच जाती है उनका हलवा है ये। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाला था और उसके बाद गाजर, और हम गाजर को कर रहे हैं अब थोड़ा सा रोस्ट। उसके बाद हम ऐड करेंगे दूध। दूध मैंने डाला है इसमें दो कटोरी। आप यकीन मानिए ये हलवा बस 20 मिनटों में बन के रेडी हो जाता है। ना तो इसमें ज़्यादा दूध लगता है ना ज़्यादा घी लगता है, लेकिन टेस्ट बिल्कुल वैसा ही आता है जैसा ग्रेटेड गाजर के हलवे में आता है। तो मैं हमेशा जब भी जूस निकालती थी मैं गाजर को फेंक दिया करती थी, बट उस दिन मुझसे सब बोलने लगे कि यार कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना gajar ka halwa बनाने का ट्राई किया जाए। और मैंने पहले कभी बनाया भी नहीं था, तो सोचा चलो कुछ नया ट्राई करने को मिल जाएगा। और यहाँ पर हम इसे तब तक मिक्स करते रहेंगे जब तक दूध गाजर में अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। उसके बाद यहाँ पर हमने डाल दी है खोवे की मिठाई थोड़ी सी, और इसे हम बोल सकते हैं मावे की मिठाई, बट इसमें इतना मीठा नहीं था तो मुझे थोड़ी सी चीनी और डालनी पड़ी इसमें। चीनी डालने के बाद हम इसे फिर से मिक्स करेंगे अच्छे से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध बिल्कुल एब्जॉर्ब हो गया है गाजर में। और प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई करके देखना है, बहुत जल्दी बन जाता है, बिल्कुल सेम टेस्ट देता है। तो हमारा हलवा बनकर रेडी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर कर देना। Thank you so much for watching.